वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। आज तक जितनी भी मूवी स्पोर्ट्स के थीम पर आई है वो ज्यादातर सक्सेसफुल ही रही है। अब चाहे बात करें लगान, चकदे, दंगल, सुल्तान, एम एस धोनी, भाग मिल्खा भाग, ये सारी फिल्में सुपरहिट ही रही है। और अब आ रही है एक ऐसे स्पोर्ट्स पर्सन पर मूवी जिन्होंने बैडमिंटन के खेल में वर्ल्ड नंबर वन का खिताब हासिल किया है। माइंड it. और इतना ही नहीं, Saina Nehwal is the first Indian badminton player जिन्होंने ओलंपिक में मेडल जीता था। Again mind it. और इनके लाइफ इवेंट्स पर बनने जा रही है एक फिल्म या कहे बायोपिक जिसमें सानिया ए, Saina का रोल अदा किया है parineeti chopra ने। हालांकि जब फिल्म की शूटिंग स्टार्ट हुई थी या कहे फिल्म की ट्रेनिंग स्टार्ट हुई थी तो सानिया Saina के रोल के लिए पहले shraddha Kapoor को साइन किया गया था, पर सूत्रों की माने तो shraddha Kapoor की तबीयत बिगड़ने और डायग्नोसिस में डेंगू निकलने के बाद श्रद्धा को ये फिल्म छोड़नी पड़ी। बात करें इस फिल्म के टीजर की तो शुरुआत में ही परिणीति के एक डायलॉग ने सदियों से चलती आ रही भारतीय परंपरा यानी आदमी करेगा नाम और औरत झाड़ू बर्तन पोछा खाना पकाने का काम, इसको तोड़कर रख दिया। फिल्म के टीजर में खेल के कुछ ग्लिम्स दिखाए गए हैं जिसमें सानिया का बचपन, उनके लुक्स पर ज्यादा फोकस किया गया है और लास्ट में तिरंगे को अपने कंधे पर ओढ़कर भागने का वो प्राउड मोमेंट। अब तिरंगा देखकर ही एक अलग देश प्रेम वाली भावना जग जाती है। और वैसे ये तो बस एक टीजर था, फिल्म तो अभी बाकी है। और सबसे खास बात, मेरे one of the favourite director mister Amole Gupte, जिन्होंने तारे जमीन पर लिखी और बनाई थी, उन्होंने ही इस फिल्म को लिखा और डायरेक्ट भी किया है। हाँ, इस फिल्म के पोस्टर को लेकर काफी ज्यादा ट्रोलिंग भी हो रही है क्योंकि गलती ही कुछ ऐसी की है पोस्टर बनाने वाले ने कि बैडमिंटन को सर्विंग पोजीशन में दिखाया है, जो कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। ये सर्विंग पोजीशन ये सर्विंग पोजीशन टेनिस की होती है, ना कि बैडमिंटन की। एनीवेज, इस छोटी सी गलती को नजरअंदाज किया जाए तो फिल्म आ रही है 26 मार्च को थिएटर्स में, जाइएगा जरूर। टीजर काफी प्रॉमिसिंग लग रहा है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।